पब्लिक टीवी आपकी आवाद आयोजित प्रतियोगता में शेडी साही पब्लिक स्कूल पृथमिस्थान पर रहा पीमेस स्कूल दित्तिय स्थान पर तो वहीं स्प्रिंग फिल्ड कॉलिज तित्तिय स्थान पर चुना गया इस अफसर पर प्रतियोगता में वंडर पेरेंट्स को भी संबानित किया गया ब्रेनो ब्रेन संस्था के रीजनल डारेक्टर डॉक्टर अनुराक खैतान ने सभी सफल और विजेता प्रतिभागियों को सर्टिफिकेट मेडल ट्रॉफी और चैक दे कर संबानित किया ब्रेनो ब्रेन की निर्देशिका दीपाली अगरवाल ने बताया कि चार वर्ष से 14 वर्ष तक के बच्चों का मानसिक विकास हो और ग्रक्टित का विकास हो इसलिए ये कारक्रम किया जाता है ये कॉंसे संस्था की ओर से क्या करक्रमा जाता है सर अबरी यर हम लोग नैशनल लेविल कॉंपर्टिशन करवाते हैं इस ताइम दिजए नैशनल लेविल इंटर स्कूल कॉंपर्टिशन जो 14 अगस्ट को स्प्निफीड कॉलेज में हम लोगों ने ओगनाइस किया था जिसका पुरुसकार वितरर्स हमारो आज हम लोग कर रहे हैं और इसमें बच्चे मेंली फोकस करते हैं इसमें कि मोटिवेशनल एक्जाम है बेसिकली और बच्चे में बहुत बढ़ चड़के हिस्ता लेते हैं इस साल बारा से पंद्रह सो बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है जिसमें मुरादाबाद के बहुत सारे स्कूल ने पार्टिसिपेट किया है और लास्ट फोर यर से जैसे करोना काल चला था दो-तीन साल बहुत जाला डिस्टरबैंस रहा बट इवन देन वी वर और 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 इस ताइप अपॉंपेटिशन और करिकुलम और जो और उनली अनलाइन बच्चे एक्जाम दे रहे थे पोर्टल पर और कंटिउनसली हम लोगे कॉंपेटिशन हो रहे थे आज मुरादाबाद में फर्स रैंक शेडी साही को मिली है सेकिंड रैंक पीमस पब्लिक स्कूल को मिली है और थर्ड पोजिशन पर स्प्रिंफील कॉलेज रहा है स्प्रिंफील कॉलिज से 6th क्लास का इक विद्यारती रिद्दिमान पांडे रिद्दिमान पांडे रिद्दिमान पांडे यह रही गोट दा नेशनल लेविल वन्ड अचल पर स्कूल उपको 2 थाजन रुपीस का कैस प्राइज धिया गया है ब्रेनों की तरफ से क्या उद्धिश रहता है बच्चों को से क्या फाइदा पॉपस्ता है बच्चों को लर्निंग अबिलिटी पर्सनाल्टी स्किल्स एच एच और अवरिटिंग विल इंप्रूव आफ्टर जॉइनिंग अर्पोर्स हर संडे ये क्लास इस स्प्रिंग फील्ड कॉलर में चलती ह है उन योज का सोचने की समझने की जो शक्ति है वो बढ़ जाती है उन लो का तरींग वो नहीं होता है जो सिंपल इंसान का सोचने का तरींग होता है they always think differently definitely when they will think differently they will do differently this is the main motive of brain o'brain